गुड मॉर्निंग एवरीवन। दोस्तों आज है मार्च 25, 2024 और हम लोग करेंगे the Hindu Newspaper की एनालिसिस। मेरा नाम है जितेंद्र चौधरी और आज हम लोग कौन-कौन से टॉपिक हमें करने वाले हैं। आज देखिए लिस्ट ना थोड़ी लंबी लग रही होगी आपको नंबर ऑफ टॉपिक्स की, लेकिन इसमें से कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं जो बिल्कुल नए हैं, आ, पहले जिसके बारे में हम लोगों ने बात नहीं किया है। जैसे एलिफेंट ट्रांसफर के बारे में बात करेंगे, क्योंकि यहाँ पे world wild life protection act अपना जो है 1972, उसके अंदर कुछ चेंजेस किए गए हैं for the transfer of elephant. काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है प्रीलिम्स और मेंस के पर्सपेक्टिव से भी। प्रीलिम्स में तो एलिफेंट के रिगार्डिंग क्वेश्चन पहले ही आ चुका है एग्जाम में, मेंस में भी आ सकता है। अच्छा टॉपिक है, इसको हम लोग अच्छा डिटेल में दा-, देखेंगे। उसके अलावा एक छोटी सी न्यूज़ आती है चंद्रयान 3 से, आ, तो आपका ये रिवीजन भी हो सकता है। और क्योंकि, आ, चंद्रयान 3 के लैंडर ने जहाँ पे लैंड किया था उसका फाइनली ऑफिशियल नेम अभी रिलीज कर दिया गया है उस स्पोर्ट का, ठीक है। तो ये थोड़ा हम लोग यहाँ पे देखेंगे। ये प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से छोटा सा टॉपिक है। एबल प्राइज के बारे में बात करेंगे, ये भी प्रीलिम्स में इस तरह के क्वेश्चन कई बार आ जाते हैं प्राइज के रिगार्डिंग। कोरल रीफ के बारे में बात करेंगे आज के टैक्स सेक्शन से, अच्छा टॉपिक है। हालांकि बहुत ज़्यादा इन डेप्थ डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा कोरल रीफ के बारे में, क्योंकि लास्ट वीक भी हम लोगों ने इसके बारे में पढ़ा था। फिर भी एक अच्छा सा ऊपर से हम लोग थोड़ा इसका देखेंगे कोरल रीफ क्या होता है और अभी न्यूज़ में क्या है, क्यों है। क्योंकि कोरल रीफ जिस तरह से ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, जिस तरह से क्लाइमेट चेंज की हम लोग बात करते हैं, which is, which is very very dangerous for the corals. तो कोरल्स को रिस्टोर करने का, कोरल्स को दोबारा से रीग्रो करने का एक नया रिसर्च हुआ है। अगर वो रिसर्च सक्सेसफुल हो गया ना, तो मान के चलिए दुनिया भर में कोरल रीफ जितना डैमेज हुआ ना, सब रिपेयर हो जाएगा। तो उस रिसर्च के बारे में भी बात करेंगे इस कोरल रीफ वाले हम लोग टैक्स सेक्शन से। उसके अलावा यूपी में 2004 के अंदर एक मदरसा एक्ट पास किया गया था और अभी इलाहाबाद हाई कोर्ट ने उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया है, तो थोड़ा उसके बारे में बात करेंगे। उसके अलावा, अ, वीमेन इन पॉलिटिक्स ग्लोबली एक एडिटोरियल सेक्शन आज का आया हुआ है, तो इसको थोड़ा हम लोग देखने वाले हैं। हालांकि ये टॉपिक थोड़ा रिपीटेड सा है, बट फिर भी थोड़ा जानेंगे दुनिया भर में जो वीमेन पार्टिसिपेट करती हैं पॉलिटिक्स में, पार्लियामेंट में, वो सिनेरियो क्या है, उसके बारे में बात करेंगे। ठीक है जी, चलिए तो बढ़ते हैं सीधा पहले टॉपिक पे, और पहला टॉपिक है ये वाला अपना। ठीक है, देखिए high court says Uttar Pradesh Madrasa education act unconstitutional. ठीक है, देखिए इस एक्ट के बहुत ज़्यादा डिटेल में आपको जाने की उतनी ज़्यादा जरूरत है नहीं, फिर भी आपको मैं एक एक दो दो पॉइंट जो है थोड़े इंपॉर्टेंट से बता देता हूँ। बात ऐसी है कि 2004 के अंदर उस समय जो यूपी की सरकार थी, उस समय अखिलेश जी हुआ करते थे, तो उन्होंने क्या किया था, एक मदरसा एक्ट पास किया था। और उस मदरसा एक्ट के अंदर कुछ कानून थे, जैसे कुछ प्रोविजन थे, जैसे उसके अंदर एक प्रोविजन ये था कि, अ, वहाँ पे जो मदरसा एजुकेशन है, यानी कि जो माइनॉरिटी एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं, जिसमें मदरसा एजुकेशन, संस्कृत स्कूल, जैन, क्रिश्चियन सब के लिए आता है, वो वहाँ पे पहले से चल रहा है। बट यहाँ पे जो मदरसा एक्ट है, इसको एजुकेशन डिपार्टमेंट की बजाय इसको स्टेट माइनॉरिटी वेलफेयर डिपार्टमेंट के अंदर रखा गया।
बल्कि यूपी में बाकी जितने भी हैं, मान लो संस्कृत स्कूल्स हैं, क्रिश्चियंस के लिए हैं, जैन्स के लिए हैं, बाकी जितनी भी माइनॉरिटीज़ के लिए जो माइनॉरिटी एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं वो एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंडर में है, लेकिन खाली मदरसा वाला जो है वो स्टेट माइनॉरिटी वेलफेयर बोर्ड के अंडर में रखा गया। यही सबसे ज्यादा कंट्रोवर्शियल है। तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कहा भाई ये तो गलत बात है, जब बाकियों को आपने एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंदर रखा है तो इसको भी रखिए। अब उसकी वजह से हुआ है ये, उसकी वजह से ये हुआ, एजुकेशन डिपार्टमेंट में अगर आप रखते हो ना तो वहां पे आपको सारी एजुकेशन देनी पड़ती है। जैसे मान लो कोई कोई क्रिश्चियन एजुकेशन स्कूल है मान लो, या कोई जैन एजुकेशन स्कूल है जहाँ पे जैन जो है वो लिटरेचर पढ़ाया जाता है मान लो। एजुकेशन डिपार्टमेंट में होने से क्या होता है, आपको वहाँ पे साइंस भी पढ़ानी पड़ेगी, आपको वहाँ पे मैथमेटिक्स भी पढ़ाना पड़ेगा, आपको वहाँ पे सब मॉडर्न सब्जेक्ट बेसिकली जिन्हें कहते हैं हम लोग, वो सब पढ़ाने पड़ते हैं। और ये ऑप्शनल नहीं होता है, ये मैंडेटरी होता है, ठीक है। लेकिन जो मदरसा एक्ट के अंदर जो मदरसाज ओपन किए जाते हैं, जिनको रजिस्टर वगैरह किया जाता है, वो क्योंकि स्टेट माइनॉरिटी वेलफेयर डिपार्टमेंट में है, इसी वजह से वहां पे एजुकेशन डिपार्टमेंट का ज्यादा कंट्रोल होता नहीं है। हालांकि ये कहा गया है कि आप साइंस भी पढ़ाइए, मैथमेटिक्स भी पढ़ाइए, आप सब कुछ पढ़ाइए, लेकिन वहां पे ये ऑप्शनल है। तो स्टूडेंट का मन करे तो वो साइंस मैथमेटिक्स चूज कर सकता है, लेकिन कोशिश की जाती है कि वो साइंस मैथमेटिक्स की बजाय ज़्यादातर अपना फोकस जो है वो इस्लामिक एजुकेशन के ऊपर वहाँ पे जो सिखाई जाती है उसके ऊपर रहे। अब ये तो एक तरह का क्या हुआ, this is the violation of the law. तो मतलब हमारी जो सेकुलर वैल्यूज हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से, हमारी जो सेकुलर वैल्यूज हैं उसका वायलेशन है, क्योंकि बाकी एजुकेशन आप एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को आपने तो स्टेट एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंदर रखा, यहाँ पे आपने जो है स्टेट माइनॉरिटी वेलफेयर बोर्ड के अंदर रख दिया। यही जो डिस्क्रिमिनेशन है वो पाया गया है यहाँ पे हाई कोर्ट के द्वारा। उन्होंने कहा कि this is a violation of the constitutional values, ठीक है। तो it's a violative of the principle of the secularism. State can not discriminate and provide different types of education to children belonging to different religions. Secular state must provide secular education model, ठीक है। पहली बात तो स्टेट की ड्यूटी ही नहीं है कि आप जो है एजु-, रिलीजियस एजुकेशन के अंदर इंटरफेयर करें। और मान लो आपने कर भी दिया है तो कम से कम वहां पे सेकुलर वैल्यूज आप इंपोज करिए। आप वहां पर रिलीजियस वैल्यू क्यों इंपोज कर रहे हो, और वो भी खास किसी एक रिलीजन के लिए, या तो सबको बराबर से ट्रीट करिए। तो ये वायलेशन है हमारे सेकुलरिज्म के प्रिंसिपल का। And it's a division of the society also. Religion based education can prove to be divisive for the society. ए, जब हम लोग सोसाइटी की एज अ बात करते हैं तो हम लोग सेकुलर एजुकेशन की बात करते हैं, जिसमें साइंस आपको पढ़ाया जाएगा, मैथमेटिक्स पढ़ाया जाएगा, आर्ट्स पढ़ाया जाएगा, पॉलिटी पढ़ाई जाएगी, हिस्ट्री पढ़ाई जाएगी, सब कुछ पढ़ाया जाता है। रिलीजियस एजुकेशन बेस्ड अगर हमारा एजुकेशन सिस्टम होगा तो ये सारी वैल्यूज तो हम लोग नहीं दे पाएंगे। तो हमारे बच्चे साइंटिस्ट कैसे बनेंगे, डॉक्टर कैसे बनेंगे, हिस्टोरियंस कैसे बनेंगे, आर्कियोलॉजिस्ट कैसे बनेंगे, वो दिक्कत हो जाएगी। तो ये कहीं ना कहीं एक सोसाइटी को डिवाइड भी करता है।
Madrasa education can not equal footing, and not on the equal footing with the regular education. हाँ, वो तो जैसे हमने बात कर ली है, क्योंकि मदरा मदरसा एजुकेशन में ज़्यादातर फोकस वो जो है सिर्फ और सिर्फ रिलीजियस टीचिंग्स के ऊपर ही होता है, है ना। तो उसकी वजह से क्या होता है कि वो जो रेगुलर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं उनके साथ कम्पीट नहीं कर पाते हैं। एक बच्चा है, मान लो उसने अ, अपने लाइफ के जो है पाँच छः साल सात साल अगर उसने मदरसा में लगाए हैं और सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन जो रिलीजियस एजुकेशन के ऊपर ही फोकस किया है, कल को वो स्टूडेंट अगर दूसरे स्कूल में जाता है, हाई लेवल हाई स्कूल में जाता है, किसी इंटरमीडिएट बोर्ड का एग्जाम देता है, तो उसको दिक्कत आ जाएगी, क्योंकि वो मीडियम उसका नहीं है, वो एजुकेशन उसको वैसी मिली ही नहीं है। तो इन सारी चीज़ों की वजह से, और कोर्ट ने भी कहा था, court Supreme Court has repeatedly emphasized on the modern education with the modern subjects, an education that is universal in nature that prepares a child to make his future bright and to take his country forward. ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, है ना, कि भैया रिलीजियस एजुकेशन के ऊपर क- कम से कम फोकस करें। जैसे मान लो आप जैसे क्रिश्चियन स्कूल्स हैं, जैन स्कूल हैं, बुद्धिस्ट स्कूल हैं, संस्कृत स्कूल हैं, वेदी वेदा स्कूल हैं, मदरसाज हैं, तो ये जो माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशंस हैं ये आपकी प्रायोरिटी नहीं होनी चाहिए। ठीक है, अगर कहीं पे लग रहा है कि आपको अ, किसी भी रिलीजियस इंस्टीट्यूशन का ऐसा लग रहा है माइनॉरिटी को अ, कि हमें अपने कल्चर को बचाने की रिक्वायरमेंट है, तो, तो ठीक है, वो आप कर सकते हो, आपका कॉन्स्टिट्यूशनल अधिकार है। लेकिन जो मेजर फोकस है वो एक सेकुलर वैल्यू के ऊपर होना चाहिए, ताकि बच्चे कल को सोसाइटी में पॉजिटिवली कंट्रीब्यूट कर सके, कम्युनिटी वाइज भी, नेशन वाइज भी और और इंडिविजुअल वाइज भी, है ना, उसकी बात करता है। तो इसी वजह से इसको अनकॉन्स्टिट्यूशन डिक्लेयर कर दिया गया। खाली यही रीजन है, मेजर रीजन यही था कि आपने बाकी माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशंस को आपने अ, मुस्लिम और इस्लामिक एजुकेशन इंस्टीट्यूशन से थोड़ा अलग कर दिया है। वहाँ पे आपने एजुकेशन बोर्ड के अंदर रखा और यहाँ पे आपने जो है वो माइनॉरिटी बोर्ड के अंदर रख दिया। ये एक बहुत बड़ा रीजन है, ठीक है। चलिए, उसके अलावा हमारे यहाँ पे सेकुलरिज्म के कई सारे प्रोविजन हैं हमारे अ, इंडिया में। तो सेकुलरिज्म हम प्रियम्बल भी बात करता है, आर्टिकल 15, 16, 25, 27, 28, 29, राइट। ये सब अ, जो है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली सेकुलरिज्म की बात करते हैं। आर्टिकल जो 29 है अपना, वो कहता है कि protection of the interest of the minorities. Article 30 क्या कहता है, right of the minority to establish administer educational institution. Minorities खुद से, अपने आप से कोई एजुकेशन इंस्टीट्यूशन ओपन कर सकते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन कोई स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट खुद से माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन एस्टेब्लिश नहीं कर सकती, चाहे वो किसी भी रिलीजन का हो, चाहे वो किसी भी माइनॉरिटी का हो। और यहाँ पे माइनॉरिटी का मतलब सिर्फ रिलीजियस माइनॉरिटी नहीं होता है, यहाँ पर माइनॉरिटी का मतलब लैंग्वेज, लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी भी होता है। और कोर्ट ने यह भी कहा है कि माइनॉरिटी के साथ साथ मेजोरिटी भी कर सकते हैं, क्योंकि माइनॉरिटी कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं डिफाइन तो है नहीं। माइनॉरिटी का सीधा सीधा सा मतलब तो ये होता है कि जहाँ पे एजुकेशन, जहाँ पे आपकी पॉपुलेशन 49% से कम है, या जहाँ पे आपकी लैंग्वेज 49% से कम बोली जाती है, आप उसको माइनॉरिटी बोल सकते हो। माइनॉरिटी मतलब 2-4% नहीं होता है, 49% होता है बेसिकली, ठीक है।
तो आप खुद से अपना करिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन स्टेट गवर्नमेंट किसी एक खास कम्युनिटी, रिलीजन, लैंग्वेज के लिए एजुकेशन इंस्टीट्यूशन ओपन नहीं कर सकती, वो भी विदाउट इंक्लूडिंग सेकुलर वैल्यूज। तो ये ऐसा आर्टिकल 30 कहता है। तो इसका भी वायलेशन है ये जो यूपी के अंदर हुआ है, और आर्टिकल 325 का भी वायलेशन है। तो इस वजह से इलाहाबाद हाई कोर्ट ने जो है इसको कैंसिल आउट कर दिया है। अब देखते हैं वहां की यूपी की जो सरकार है वो इसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करती है कि नहीं करती है, वो थोड़ा देखने वाला रहेगा। ठीक है जी, चलो थोड़ा आगे बढ़ते हैं। It's official now, Statue Shiv Shakti approved as name of the Chandrayaan 3 landing site. तो चंद्रयान 3 ने जहां पे लैंड किया था उस जगह का नाम जो है वो ऑफिशियली इंटरनेशनली रख दिया गया है स्टेशो शिव शक्ति। ठीक है, ये किसने रखा है? एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसे कहा जाता है इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, ठीक है, आई ए यू। ठीक है, इनका एक ग्रुप है जिसे कहते हैं प्लेनेटरी सिस्टम नोमेनक्लेचर, ये इस तरह के नाम अप्रूव करता है। ठीक है, जो सेलेस्टियल बॉडीज हैं, हमारा मून है, उसको वहाँ पे जो वोल्केनोज हैं, जो साइट्स हैं वो पाई जाती हैं, उनका नाम ये इशू करता है। इंडिया में, अ, अर्थ के ऊपर भी, अ, जो नाम वगैरह देने होते हैं तो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी इसी की होती है। ये एक बहुत पुरानी, अ, 1919 के अंदर इसको एस्टेब्लिश किया गया था, ऑर्गेनाइजेशन है और मोस्ट सभी कंट्रीज का पार्ट है। तो इसके द्वारा अगर कोई नाम दे दिया जाता है तो ऑफिशियली हो जाता है। हालांकि इंडिया ने इस नाम को प्रपोज किया था। मजे की बात यह है कि वो जो नाम रखे जाते हैं उनका कुछ क्राइटेरिया होना चाहिए। No names having political, military और द रिलीजियस सिग्निफिकेंस may be used. ठीक है, रिलीजियस, मिलिट्री एंड पॉलिटिकल नाम नहीं होना चाहिए। अब आप कहोगे सर शिव शक्ति तो ये पॉलिटिकल है। शिव शक्ति पॉलिटिकल और रिलीजियस नहीं है। ठीक है, Shiva not as a god but Shiva as a energy यहां पे कंसिडर किया जाता है। अगर आप देखें जो सर्न है, जो पार्क, म-, जो पार्टिकल एक्सेलेरेटर है, राइट, जो दुनिया की सबसे बड़ी लेबोरेटरी भी है, जहां पे दो प्रोटॉन अन्य आपस में टकराए थे, वहां पे गॉड पार्टिकल की उन्होंने खोज की थी। सर्न की लेबोरेटरी के सामने अगर आप देखोगे ना तो वहां पे एक बहुत बड़ा, अ, जो है नटराज की मूर्ति लगा-, लगाई गई है, और वहां पे तो सारे वर्ल्ड के साइंटिस्ट आते हैं। तो ऐसा तो नहीं है कि इंडिया ने जाके वहां पे रख दी होगी, वो तो सभी वर्ल्ड के साइंटिस्ट ने, क्योंकि Shiva as a god concept यहाँ पे नहीं देखा जाता है। ठीक है, Shiva as a masculine, as a masculine energy के तौर पे देखी जाती है।
और शक्ति को एज अ फेमिनाइन एनर्जी के रूप में देखा जाता है। तो कहा जाता है कि पूरी दुनिया जो है ना वो दो हिस्सों से मिलकर बनी है, एक मैस्कुलाइन और फेमिनाइन, या आप कहिए एनर्जी और मैटर। एक एनर्जी है, एक मैटर है। और E is equal to M C square क्या कहता है, एनर्जी मैटर में कन्वर्ट हो सकती है, मैटर एनर्जी में कन्वर्ट हो सकती है। ठीक है, तो यहाँ पे आप उस तरह से देखिए इसको। तो Shiva as a masculine figure, और मतलब आप ये कहिए कि मन और श-, मन और आ, आपका जो आत्मा है और आपकी जो बॉडी है, कुछ लोग उसको इस तरह से भी देखते हैं, कुछ लोग इसको मैस्कुलाइन और फेमिनाइन कैरेक्टर की वजह से भी देखते हैं, कुछ लोग इसको एनर्जी और मैटर के तरीके से देख सकते हैं। ये वर्ल्ड को देखने का तरीका होता है, लेकिन यहाँ पे शिव और Shakti as a religious term में यूज नहीं किया गया है। ठीक है, अ, बहुत बाद में शिव और शक्ति को वो शिवा के रूप में माना जाने लगा, otherwise Shiva is always considered as a source of energy for the universe. ठीक है, खैर तो ये सब यहाँ पे किया गया है और इसको नाम प्रॉपरली दे दिया गया है। और what are the moon's near side and the far side. देखिए जो चंद्रयान, अ, जहाँ पे लैंड हुआ है तो आपको अच्छे से पता है कि चंद्रयान जो है वो सदर्न पोल के आसपास लैंड हुआ है। ठीक है, और दुनिया भर में जहाँ पे भी जो जो मिशन गए हुए हैं उनका नाम भी यहाँ पे, अ, जो है वो दिया हुआ है। देखिए अपोलो 11 वगैरह कहाँ पे गए थे, है ना, ये सब अलग-अलग जगह पे। तो यहाँ पे सदर्न पोल के पास जो है वो इंडिया का मिशन गया है। अब मून की ना दो साइड होती हैं, साइंस एंड टेक के पर्सपेक्टिव से कभी भी पूछ लेता है एग्जाम में क्वेश्चन। एक होती है नियर साइड और एक होती है फार साइड। नाम से वैसे आपको समझ में आ रहा है, नियर साइड जो अर्थ की तरफ होती है, अर्थ के पास होती है, फार साइड जो अर्थ से दूर होती है। तो मून जो होता है ना हमारा, ये मून का आपको हमेशा एक ही हिस्सा दिखाई देता है, पिछले वाला हिस्सा मून का हमें दिखाई नहीं देता है क्योंकि हमेशा अर्थ से पीछे की तरफ रहता है। ठीक है, तो हमें जो मून का हिस्सा दिखाई देता है that is only sixty percent. Sixty percent हिस्सा ही विजिबल होता है जिसे हम नियर साइड कहते हैं। पीछे वाला जो 40% हिस्सा है उसे कहते हैं फार साइड। वहां पे अंधेरा होता है क्योंकि वो तो अपोजिट साइड में होता है। हाँ, जब न्यू मून होता है, न्यू मून है ना, एक अमावस्या होती है, पूर्णिमा होती है, तो जब अमावस्या की रात होती है तो हमें सुर-, हमें जो है चाँद दिखाई नहीं देता, मून दिखाई नहीं देता, क्योंकि उस समय मून की अपोजिट साइड में लाइट होती है, फ्रंट साइड में नहीं होती है। न्यू मून पे when moon is invisible to us then far side has lot of sunlight. उसे कुछ लोग फार साइड को, फार साइड को डार्क साइड भी कहते हैं, ठीक, क्योंकि हमें दिखाई नहीं देती है। पहली बार 1959 में एक ऑस्ट्रेलिया का मिशन वहां पे गया था, लूना 3, उसने पहली बार मून के अपोजिट साइड की पिक्चर दिखाई थी हमें। ठीक है, उसके बाद अपोलो 8 का जब मिशन गया 1968 में, है ना, तो they were the first human beings जो कि मून की फार साइड में गए थे।
फार साइड में। चाँद पे इंसान कई बार जा चुका है, ठीक है, हमें सिर्फ एक ही बार याद रहता है, लेकिन कई बार हम लोग चाँद पे जा चुके हैं। तो उस समय पहली बार ही अपोलो 8 का जो मिशन गया था 1968 में, उन्होंने फार साइड की पिक्चर यहाँ पे क्रिएट करी थी। थोड़ा फर्क होता है फार साइड में और, और नियर साइड में। नियर साइड जो है ना मून का, वो थोड़ा सा स्मूथ है, प्लेन है बेसिकली। जो फार साइड है ना वो स्मूथ नहीं है, वहाँ पे कई बड़े बड़े क्रेटर्स बने हुए हैं। क्रेटर्स क्यों बनते हैं? क्योंकि वहाँ पे एस्ट्रॉइड का इंपैक्ट हुआ था जब बिलियंस ऑफ ईयर्स अगो जब मून बना था, ठीक है, तो एस्ट्रॉइड्स वहाँ पे जाके टकराया करते थे, उसकी वजह से गड्ढे बन गए थे। फार साइड में you will see big craters, depressions. जो नियर साइड है वो थोड़ी सी स्मूथ होती है। नियर साइड में जो मून की जो क्रस्ट होती है, जो अपर लेयर होती है, वो थोड़ी थिन होती है और फार साइड में काफी ज्यादा डीप होती है। कुछ कुछ चीजें आपको पता होनी चाहिए। चंद्रयान थ्री ने कहाँ पे लैंड किया? ध्यान देना, एग्जाम में पूछेगा आपसे। ने चंद्रयान ने फार साइड में लैंड नहीं किया है, चंद्र चंद्रयान ने नियर साइड में ही लैंड किया है, लेकिन साउथ पोल के पास में लैंड किया है, ठीक है, सेंटर में नहीं, नॉर्थ में नहीं, साउथ में किया है। और ये साउथ में क्यों किया है? क्योंकि मून का जो सदर्न पोल है वहाँ पे हमेशा क्या रहती है? आइस रहती है। वो शेडो जोन में है, शेडो है, डार्क नहीं है, शेडो है। अब ये सीधी सी बात है, आपको वहाँ पे अगर आपको एनर्जी चाहिए तो आपको सनलाइट तो चाहिए ना, क्योंकि सनलाइट के बिना तो आप अपने सोलर पैनल को चार्ज कैसे करोगे? चार्ज करने के लिए इसलिए हम लोग उसको फार साइड में नहीं डाल पाए। चाइना का जो मिशन है चांग ई ई four lander, this is the only one जो जिसने चाँद की फार साइड में लैंड किया था, ठीक है, ये उसका मिशन है। तो ये थोड़ा थोड़ा आपको यहाँ पे याद रहना चाहिए। इसके अलावा what is so special about the चाँद चंद्र मैंने आपको बता ही दिया है, ठीक है, सारे का सारा चीजें। चलिए एक नया आर्टिकल आपके पास, what are the new rules for the elephant transfer. देखिए, हालाँकि मैंने इसको आपको पूरी तरह से अच्छे से कंटेंट दिया हुआ है, ठीक है, आप इसको आराम से पढ़ोगे तो आपको वैसे भी समझ में आ जाएगा, बट मैं आपको आर्टिकल से बता देता हूँ, ठीक है, थोड़ा अपना समय की बचा लेते हैं हम लोग अपना, ठीक है। देखिए, अभी इसी साल सरकार ने एक नया नोटिफिकेशन इशू किया, कैप्टिव एलिफेंट ट्रांसफर और द ट्रांसपोर्ट रूल 2024। जैसे जो एक एलिफेंट होता है वो एक ही स्टेट के अंदर अगर आपने उसको ट्रांसफर करना है, ट्रांसलोकेट करना है, या फिर एक स्टेट से दूसरी स्टेट के अंदर एलिफेंट को आपने ट्रांसलोकेट करना है, ठीक है, उसको लेके जो रूल्स थे हमारे कंट्री में उनको थोड़ा सा चेंज किया गया है, क्योंकि एलिफेंट जो है हमारा एक हेरिटेज एनिमल है और कल्चरल वैल्यू बहुत ज़्यादा है एलिफेंट की, रिलीजियस वैल्यू बहुत ज़्यादा है एलिफेंट की, है ना, और बड़ा ही सेंसिटिव एनिमल भी है एलिफेंट, तो इसको प्रोटेक्ट किया जाना चाहिए। तो इसको, और क्योंकि हमारे यहाँ पे जो है कैप्टिव एलिफेंट भी होते हैं, वाइल्ड के अंदर भी होते हैं, उसकी वजह से इन रूल्स को यहाँ पे थोड़ा सा चेंज किया गया।
What are the rules around the transfer and the transport of the elephants. हमारे यहाँ पे पहले क्या रूल हुआ करते थे, क्योंकि देखिए जो एलिफेंट है वो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल 1 के अंदर आता है। इसका मतलब इसे हाईएस्ट लेवल ऑफ प्रोटेक्शन है, हाईएस्ट लेवल, जैसे टाइगर को होती है ना वैसे एलिफेंट को भी होती है। अब देखिए जरा, बी इट वाइल्ड और captive, elephant can not be captured और ट्रेडेड अंडर एनी सर्कमस्टेंसेस। चाहे हाथी जंगली हो, चाहे वो कैप्टिव हो, कैप्टिव मतलब जैसे, अ, मतलब कैप्टिविटी में रखा जाता है, जैसे जू होते हैं, टेम्पल्स होते हैं, वो सब आप कैप्टिव बोल सकते हो। सेंचुरीज, सर्कल्स, कैंप्स वगैरह में जो रखा जाता है उन्हें कैप्टिव आप बोल सकते हो, ठीक है। चाहे किसी भी तरह का एलिफेंट हो, उसको पकड़ना, उसको ट्रेड करना पूरी तरह से बैन है, ठीक है। आप उसको कमर्शियली यूज नहीं कर सकते हो। ओके, सेक्शन 12 है जो हमारे एक्ट का, शेड्यूल 1 का, वो क्या कहता है, अगर किसी एनिमल को एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रांसलोकेट करना है, ठीक है, ट्रांसफर करना है बेसिकली, वो सिर्फ और सिर्फ किसी स्पेशल पर्पस के लिए ही हो सकता है, जैसे एजुकेशनल पर्पस के लिए या फिर साइंटिफिक रिसर्च के लिए हो सकता है। कभी-कभी ये जो ट्रांसलोकेशन होता है वो पॉपुलेशन मैनेजमेंट के लिए भी हो सकता है। मान लो कहीं पे पॉप-, अ, एलिफेंट की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा हो गई, अब एनिम-, मैन एनिमल कन्फ्लिक्ट बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, तो उस केस में वहाँ से कुछ हाथियों को कैप्चर करके आप किसी दूसरी जगह पे लेके जा सकते हो, लेकिन यहाँ पे किसी तरह का कोई भी हार्म नहीं होना चाहिए, ये उसके अंदर कहा गया है। ओके, अब देखिए आगे क्या कहता है आर्टिकल। कहता है, आर्टिकल कहता है बिकॉज हमारे यहाँ पे एलिफेंट की बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो-, हिस्टोरिकल रोल है। हम यहाँ पे एलिफेंट को रिलीजियस पर्पस के लिए भी रखते हैं। कई बार ऐसा होता है कि इन एलिफेंट्स को एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रांसफर करना पड़ सकता है, तो इनको स्पेशल कैटेगरी स्टेटस में रखा जाता है, ठीक है। However strict rules guide the transfer of the such elephant under section 42। Wild life protection act क्या कहता है? It prohibits the acquisition, possession and transfer of a captive elephant without the written permission of the chief wildlife warden of the state until 2021। ठीक है, चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन की आपको परमिशन लेनी पड़ती है अगर किसी एलिफेंट को एक जगह से दूसरी जगह पे आपने ट्रांसफर करना है तो, और ये ट्रांसफर किसी भी तरह से कमर्शियल नेचर का नहीं होना चाहिए। फिर हम लोगों ने क्या किया, इसके अंदर थोड़ा सा अमेंडमेंट कर दिया, 2021 में किया था, अब रूल्स जो है उसके लिए इशू किए गए हैं। अमेंडमेंट पहले हो चुका था, रूल्स नहीं बनाए थे, रूल्स अब बनाए हैं।
आर्टिकल ये कहता है, मतलब ये जो रूल है वो ये कहता है कि रिलीजियस पर्पज के लिए इंडिया में हाथी यहाँ से वहाँ जाते ही रहते हैं, रिलीजियस पर्पज के लिए आप हाथियों को ट्रांसफर कर सकते हो। पहले क्या होता था, पहले मान लो छत्तीसगढ़ से आप एक एलिफेंट को महाराष्ट्र में भेजना चाहते हो, पहले छत्तीसगढ़ के चीफ वार्डन की परमिशन लेनी पड़ती थी, उसके साथ साथ वो एलिफेंट जिन भी स्टेट से गुजरेगा सभी की परमिशन लेनी पड़ती थी। अब यह रूल जो है चेंज कर दिया। अब इन्होंने कहा है कि भैया सिर्फ और सिर्फ दो ही स्टेट की आपको रिक्वायरमेंट है, जहाँ से वो एलिफेंट आ रहा है और फाइनली जहाँ पे उसको ट्रांसफर कर रहे हो, ठीक है, सिर्फ इस चीज के लिए। उसके अलावा नया रूल क्या कहता है, new rule provides new relaxation under which the captive elephant can be change owners और इन द ट्रांसफर्ड। अभी ओनरशिप भी चेंज की जा सकती है। कई बार ऐसा होता है कि भैया जहाँ पे पहले से एलिफेंट था उसका वहाँ पे प्रॉपर तरीके से मेंटेनेंस नहीं हो रही है, उसके लिए फूड अवेलेबल नहीं हो रहा है, वहाँ पे डॉक्टर अवेलेबल नहीं है, है ना, उसकी हेल्थ खराब हो रही है, उस केस में आप एलिफेंट की ओनरशिप को ट्रांसफर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। हालाँकि कुछ रूल्स हैं, जैसे आपको चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन की परमिशन लेनी पड़ेगी, आपको वेटरी जो वेटरी जो वेटरनरी डॉक्टर्स होते हैं जानवरों के, उनकी परमिशन लेनी पड़ेगी, जो deputy conservation of the forest होते हैं उनकी परमिशन लेनी पड़ती है। जब एक बार सारी परमिशन आप ले लेते हो तो फिर आप एलिफेंट की ओनरशिप को भी चेंज कर सकते हो। ये नए रूल के अंदर में आया है, ये नए रूल के अंदर आया है। हालाँकि इसका कुछ लोगों का कहना है कि इससे नुकसान होगा, इससे नुकसान होगा कि इससे हाथियों की जो इलीगल ट्रेडिंग है वो और ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि अभी काफ़ी रूल ज़्यादा रिलैक्स कर दिए गए हैं। लेकिन सरकार का खुद ये मानना है कि देखिए इससे ऐसा कुछ होने वाला नहीं है, आ, ये जो चीज़ें हैं उसका बेनिफिट ही होगा, एलिफेंट्स की जो केयर है वो बेटर हो सकती है। कई बार ऐसा देखा गया है कि केरला में देर वाज टेंपल और they did not have any food for the elephant, उसकी वजह से वहाँ पे एक एलिफेंट की डेथ हो गई थी, उसको प्रॉपर तरीके से नहीं रखा जा रहा था। तो अगर कोई कहीं पे ऐसे नहीं रखा जा रहा है हाथी को, तो इससे अच्छा उसको ट्रांसफर कर दो, तो इससे एलिफेंट की केयर जो है वो बेटर तरीके से हो सकती है, उसका मैनेजमेंट जो है बेटर तरीके से हो सकता है, कंजर्वेशन बेटर तरीके से हो सकती है, जेनेटिक डाइवर्सिटी को मेंटेन किया जा सकता है, है ना। अगर एक एलिफेंट एक जगह से दूसरी जगह पे जाएगा, मान लो एक एलिफेंट जो है छत्तीसगढ़ से महाराष्ट्र में आ रहा है, महाराष्ट्र जो है तमिलनाडु में जा रहा है, तो इससे क्या होगा, इससे बायोडाइवर्सिटी इंप्रूव हो रही है, क्योंकि यहाँ पे वो एलिफेंट जो है अलग अलग जगह पे जाके ब्रीडिंग करेंगे, तो इससे डाइवर्सिटी इंप्रूव होती है, है ना, रिच होती है। तो ये जो आप लोग उसमें कर सकते हो। कल्चरल और रिलीजियस प्रैक्टिस जो की जाती हैं एलिफेंट का यूज करके, खासकर के कर्नाटका, केरला वगैरह में बहुत ज़्यादा होता है। अब उसको प्रॉपर तरीके से रिकॉग्नाइज कर लिया गया है, मतलब टेम्पल्स वगैरह अभी जो है एलिफेंट को बेहतर बेहतर तरीके से मैनेज कर सकते हैं। तो ट्रेडिशन, कंजर्वेशन सभी का ध्यान यहाँ पे रखा गया है, ऐसा सरकार का कहना है। हालाँकि कुछ लोगों का कहना है कि इस तरह इससे इलीगल ट्रेडिंग बढ़ बढ़ सकती है, वो एक अलग बात है, ठीक है। क्रिटिसिज्म तो हर चीज़ का ही है, करना भी चाहिए, डेमोक्रेसी है।
आगे क्या कहता है, चलिए देखिए, Abel prize a Nobel for the mathematics. ठीक है, मैथमेटिक्स के अंदर नोबेल प्राइज नहीं होता, आपको अच्छे से पता है, लेकिन जो एबल प्राइज है ये नोबेल प्राइज के बराबर ही माना जाता है मैथमेटिक्स के, अ, फील्ड में। 2024 में जो है एक फ्रेंच मैथमेटिशियन जो है माइकल, अ, टेलाग्रेंट जो है, इनकी पिक्चर आप देख सकते हो, इनको ये मिल गया है। क्यों मिला है? इन्होंने प्रोबेबिलिटी थ्योरी के अंदर काफी ज्यादा कंट्रीब्यूशन किया है, इसलिए इनको मिला है। ठीक है, ये जो एबल प्राइज है ये दिया जाता है किंग ऑफ नॉर्वे के द्वारा। ठीक है, आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन के लिए मैथमेटिक्स वाले फील्ड में। किसके नाम पे रखा जाता है? एक बहुत बड़े नॉर्वेजियन मैथमेटिशियन हुआ करते थे जिनका नाम था नील्स हेनरिक एबल। ठीक है, 1829 तक वो जिए थे, आ, बड़ी यंग एज में उनकी डेथ हो गई थी। वो he was very very bright, और उनके नाम पे ये नाम रखा गया है। इसमें nine billion, nine million, sorry, nine million Norwegian kroner जो उसकी करेंसी है नॉर्वे की, वो दिया जाता है, जो कि लगभग 7 करोड़ के आसपास आपको प्राइस दिया जाता है। ठीक है, इंडिया के भी क्या किसी पर्सन को ये मिला है? बिल्कुल मिला है। आर श्रीनिवासा वर्धान एक इंडियन बोर्न है, हालाँकि अमेरिकन सिटीजन है, उनको ये मिला था 2007 के अंदर। ठीक है, उन्होंने भी प्रोबेबिलिटी थ्योरी के अंदर ही कंट्रीब्यूट किया था, और अभी जिनको 2024 में मिला है इन्होंने भी प्रोबेबिलिटी वाले में ही किया है। तो अगर आप मैथमेटिक्स में इंटरेस्टेड हैं तो आप इस फील्ड को डेफिनेटली परस्यू कर सकते हैं। ठीक है, थोड़ा आगे बढ़ें, चलिए देखिए कोरल्स को लेके अपने पास एक आर्टिकल था आज, ठीक है, कोरल रीफ को लेके, और बड़ी इंटरेस्टिंग सी एक फाइंडिंग यहाँ पे नजर आई है। और फाइंडिंग ये है, can good sounds help coral islands recover from the bleaching. तो ये ब्लीचिंग क्या है, कोरल क्या है, कई सारे टर्म्स यहाँ पे यूज हो गई हैं। एक तो आपको ये पता होना चाहिए कोरल होता क्या है। ठीक है, पिक्चर आप देखोगे तो वैसे ही समझ जाओगे। ये देखिए, जो पिक्चर यहाँ पे दी हुई है ये कोरल है। ठीक है, कोरल एक कॉलोनी होती है। ठीक है, कॉलोनी में लोग रहते हैं। इस कॉलोनी के अंदर कौन रहता है? इसके अंदर कोरल्स रहते हैं, कोरल पोलिप बोलते हैं उसको। ये कोरल पोलिप्स की कॉलोनी होती है। ठीक है, तो जैसे ये जो है आपका एक इस तरह से कोरल होता है। ठीक है, ये आपका एक कोरल है, पोलिप है ये। ठीक है, ये कोरल पोलिप जो है वो एक दूसरे ऑर्गेनिज्म के साथ सिम्बायोटिक रिलेशन में होता है, जिसका नाम होता है जूज़ैंथले। ठीक है, इसका नाम होता है जूज़ैंथले। दोनों के बीच में सिम्बायोटिक रिलेशन होता है। जूज़ैंथले जो है वो एक अलगे है, माइक्रोस्कोपिक अलगे होता है। ये फोटोसिंथेसिस करता है। फोटोसिंथेसिस मतलब सनलाइट का यूज करता है, न्यूट्रिएंट्स का यूज करता है और फूड बनाता है। पोलिप जो है ये अपना फूड खुद नहीं बना सकता, ठीक है, क्योंकि ये ऑटोट्रोफ होता है। तो इसको तो फूड चाहिए और इसको शेल्टर चाहिए, तो पोलिप इसको शेल्टर प्रोवाइड करवाता है और ये बदले में उसको फूड प्रोवाइड करवाता है। तो इसी वजह से दोनों के बीच में हो जाता है यारी दोस्ती, ठीक है। और ये मैंडेटरी होता है। मैंडेटरी का मतलब जूजेंथली पोलिप के बिना नहीं रह सकता, पोलिप जूजेंथली के बिना नहीं रह सकता। ये मैंडेटरी रिलेशन होता है इनके बीच में। इसे सिम्बायोटिक रिलेशन बोलते हैं, म्यूचुअलिज्म इसको बोला जाता है इकोलॉजी के टर्म में, ठीक है, म्यूचुअलिज्म इसको कहते हैं। थोड़ा डिटेलिंग में जाना है तो एनसीईआरटी पढ़ सकते हो आप इलेवंथ स्टैंडर्ड की अपनी, ठीक है। तो म्यूचुअलिज्म। अब होता क्या है, ये जो पोलिप है ना, इन पोलिप के बॉडी जो है वो किससे बनी होती है, इसका जो स्केलेटन है बेसिकली वो कैल्शियम कार्बोनेट्स बाइकार्बोनेट्स का बना होता है, ठीक है, इसका जो स्केलेटन होता है। अब होता क्या है, कुछ टाइम के बाद ये पोलिप की तो हो जाती है डेथ, लेकिन जो इसका स्केलेटन होता है वो पीछे ही रह जाता है। और ये पोलिप अकेले नहीं रहते हैं, millions and millions and millions के नंबर्स में रहते हैं। तो जब पोलिप्स की डेथ हो जाती है तो उसका स्केलेटन पीछे रह जाता है। अब स्केलेटन थोड़ी ना लेके जाएगा, आत्मा तो चली गई, बॉडी रह गई पीछे से, हड्डियाँ बेसिकली उसकी उस वो रह जाती हैं। इन स्केलेटन के ऊपर जो है दूसरे पोलिप आ जाते हैं, इनका भी जूजेंथली के साथ रिलेशन होता है। इनके ऊपर जो है ये इनकी भी डेथ हो जाती है, फिर तीसरे वाले आ जाते हैं। Over a period of time क्या होता है, layer by layer, layer by layer, layer by layer ये पोलिप जो है वो ग्रो करते रहते हैं। और एक टाइम ऐसा आता है ये इतना बड़े हो जाते हैं, we call them coral reef, we call them coral reef. और कभी कभी ये वाटर लेवल से ऊपर भी आ जाते हैं, ठीक है, तो उन्हें बोल देते हैं कोरल आइलैंड्स। जैसे हमारा लक्षद्वीप है, जैसे मालदीव है, सेशल्स हैं, ये सब कोरल आइलैंड्स ही होते हैं। लेकिन ये जो रिलेशन है जूजेंथली के बीच में, पोलिप के बीच में, इतना ज्यादा सेंसिटिव होता है ना, अगर हल्का से भी कंडीशंस चेंज हो जाएं तो जूजेंथली की डेथ शुरू हो जाती है, और जूजेंथली मर गया तो पोलिप की पोलिप की भी डेथ हो जाती है। तो वो बड़े बड़े गाढ़े एकदम प्रेमी होते हैं एक तरह से देखा जाए तो, इनके बीच में म्यूचुअल रिलेशन होता है, एक के बिना दूसरा नहीं रह सकता। तो जब जूजेंथली की डेथ होती है तो पोलिप की डेथ हो जाती है, और उस पूरी प्रोसीजर को बोलते हैं, क्या बोलते हैं, कोरल ब्लीचिंग। ये जो कोरल रीफ्स होते हैं ना, बहुत कलरफुल होते हैं, बड़े अच्छे लगते हैं देखने में, लेकिन जब कोरल ब्लीचिंग होती है तो पूरे तरह से व्हाइट कलर के हो जाते हैं, क्योंकि इनका स्केलेटन तो व्हाइट कलर का ही होता है, इंसान का स्केलेटन भी व्हाइट कलर का ही होता है, ठीक है। अब ये है कोरल ब्लीचिंग, आपको थोड़ा थोड़ा समझ में आ गया होगा, क्योंकि हालांकि देखो ये स्टैंडर्ड सा टॉपिक है, Current Affairs का नहीं है, बट फिर भी थोड़ा मैंने आपको आइडिया दे दिया है। कोरल ब्लीचिंग को रोकने के लिए क्या कर सकते हैं, जो कंडीशन है कोरल्स को ग्रो करने के लिए, पहली बात तो उनको कंजर्व करके रखिए। जैसे कोरल्स वहीं पे अच्छा ग्रो करते हैं जहां पे टेम्परेचर 20 डिग्री से प्लस हो, प्लस का मतलब ये नहीं कि टेम्परेचर 50 डिग्री तक चला जाए, नो, बहुत ठंडे टेम्परेचर में, बहुत गर्म टेम्परेचर में कोरल्स सर्वाइव नहीं कर सकते। लेकिन ग्लोबल वार्मिंग की वजह से क्या हो रहा है, टेम्परेचर हो रहा है ज़्यादा, तो कोरल्स की डेथ हो रही है, तो कोरल ब्लीचिंग हो रही है। उसके अलावा ये जो कोरल्स हैं उनको साफ सुथरा पानी चाहिए, मतलब पोल्यूशन नहीं होना चाहिए। लेकिन हम तो वाटर को भी पोल्यूट कर रहे हैं, उसकी वजह से इनकी डेथ हो रही है। यस, ग्लोबल वार्मिंग की वजह से क्या हो रहा है, हमारे जो ओशन है उनकी एसिडिफिकेशन हो रहा है, हमारे ओशन वाटर जो है वो एसिडिक हो रहा है, तो एसिडिक वाटर में दे कैन नॉट सर्वाइव, उसकी वजह से इनकी डेथ हो रही है। मजे की बात यह है कि ये जो पोलिप होते हैं ना, वो आपस में कम्युनिकेट भी करते हैं, और ये जो आपस में कम्युनिकेट करते हैं ये करते हैं साउंड के थ्रू, साउंड के थ्रू। और एक रीसेंट स्टडी में ये पाया गया कि जो हेल्दी पोलिप्स होते हैं वो अलग तरह का साउंड निकालते हैं, और जो ब्लीच पोलिप होते हैं जिनकी ब्लीचिंग हो चुकी है वो अलग तरह का साउंड निकालते हैं। ये एक एक्सपेरिमेंट करके देखा गया अमेरिका में, और ये भी पाया गया कि जो पोलिप ब्रीच, जिन पोलिप्स का ब्री-, जिन पोलिप, कोरल पोलिप का ब्लीचिंग हो चुका है, कोरल ब्लीचिंग हो चुकी है, अगर आपको उनको हेल्दी पोलिप वाला साउंड सुनाओगे ना तो वो दोबारा से ग्रो करने लगते हैं। मतलब किसी का मूड बहुत खराब है बेचारे का, उस आदमी को अगर आप एक अच्छा गाना सुना दोगे तो उसका मूड अपने आप ही अच्छा हो जाएगा, क्योंकि म्यूजिक के अंदर इस तरह की पावर होती है। ये चीज कोरल्स के ऊपर जब एक्सपेरिमेंट किया तो उनके ऊपर भी ट्रू पाई गई। अगर आप ब्लीच कोरल्स को अगर आप अच्छा म्यूजिक सुनाते हो जो हेल्थी कोरल्स आपस में जनरेट करते हैं तो उनकी रीग्रोथ हो सकती है। और उसी के लिए जो है ये आर्टिकल यहाँ पे दिया हुआ था। आर्टिकल के हेडिंग ही है, can a good sound help coral island recover from bleaching. देखिए ये जो स्टडी की गई है ना अभी बहुत छोटे लेवल पे की गई है, ठीक है, अभी हम इसका साइड इफेक्ट भी नहीं पता, तो वहाँ पे स्पीकर्स वगैरह लगाए गए जिसमें से साउंड जो है रिलीज किया गया, छोटे लेवल पर स्टडी की गई है जिसका काफ़ी पॉजिटिव रिजल्ट आया है। अब ये देखना है फ्यूचर में भाई ये स्टडी कहाँ तक जा सकती है, ठीक है, तो लार्ज स्केल पे होना भी बाकी है, बट फिर भी जो रिसेंट अभी जो थोड़े से रिजल्ट आए हैं इनिशियल, वो थोड़े अच्छे रिजल्ट आए हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़े थोड़ा सा, ये देखिए charting women's trajectory in parliaments globally, ठीक है, तो थोड़ा सा आज थोड़ा ग्लोबली देख लेते हैं क्या माहौल बन रहा है। बेसिकली क्या है ना, 2024 में दुनिया भर में Elections हो रहे हैं, यूरोप में, अमेरिका में, इंडिया में Elections हो रहे हैं। दुनिया की लगभग 45% ग्लोबल पॉपुलेशन, ठीक है, किसी ना किसी तरह से इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने वाली है। तो एक 2024 एक लैंडमार्क एक पीरियड होने वाला है डेमोक्रेसी के लिए। बट यहाँ पे वीमेन का डेमोक्रेसी में कितना रोल है उसके बारे में इसी वजह से यहाँ पे बात किया गया है। इनका कहना है कि देखिए women representation in the political sphere improved in the later half of the nineteen, uh, twentieth century, मतलब नाइनटीन फिफ्टीज के बाद, specially after second world war, uh, women का जो पार्टिसिपेशन है पॉलिटिक्स में वो बढ़ा। देखिए वर्ल्ड वॉर टू की जो बात करते हैं तो मोस्टली जो मैन थे वो तो बैटल फ्रंट पे चले गए थे, मतलब मैं उन कंट्री की बात करूँ जिन्होंने वर्ल्ड वॉर टू में पार्टिसिपेट किया था, वो तो चले गए थे, बैटल फील्ड में चले गए थे, लाखों की संख्या में उनकी डेथ हो रही थी, पीछे से काम करने के लिए वीमेन नहीं थी। हर सेक्टर की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है, हेल्थ सेक्टर में, नर्सिंग सेक्टर में, इवन इंजीनियरिंग सेक्टर में, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में, टेक्सटाइल सेक्टर में, टैक्स, क्योंकि यहाँ पे लेबर कम हो गई तो इसलिए महिलाएँ पार्टिसिपेट करने लगी, और जब महिलाओं ने पार्टिसिपेट किया तो डेफिनेटली उनकी एम्पावरमेंट बढ़ी। वर्ल्ड वॉर टू के बाद वो रोका नहीं गया, वर्ल्ड वॉर टू के बाद महिलाओं का पार्टिसिपेशन इस वजह से काफी ज्यादा अचानक से बढ़ गया, which is a good thing. लेकिन ये जो पार्टिसिपेशन बढ़ा है वीमेन का, वो एक जैसा बराबर बराबर नहीं बढ़ा, अनइवन बढ़ा। देखिए सीधी सी बात है, यूरोपियन कंट्री तो वर्ल्ड वॉर टू के अंदर एंगेज थी, अमेरिकन कंट्री भी वर्ल्ड वॉर टू के अंदर एंगेज थी। जो जो कंट्री वर्ल्ड वॉर टू में एंगेज थी वहां पे वीमेन का पार्टिसिपेशन वर्ल्ड वॉर टू के बाद बढ़ा था, क्योंकि वहां पे लेबर की कमी हो गई थी और वीमेन उस लेबर को रिप्लेस कर रही थी। लेकिन जिन कंट्री से वर्ल्ड वॉर टू में पार्टिसिपेट नहीं किया वहां पे वीमेन की ग्रोथ जो पार्टिसिपेशन की बात है वो उतनी ज्यादा अच्छे से नहीं हो पाई। ये यहाँ पे बहुत बड़ा रीजन नजर आता है, ठीक है। देखिए, and despite substantial gains the women continue to contribute a minority in most parliamentary bodies and are rarely seen the top leadership position also. आज भी टॉप लीडरशिप पोजीशन में वीमेन बहुत कम देखने को मिलती है, आपको कुछ कुछ कंट्री में देखने को मिलती हैं, ठीक है। नाइनटीन सेंचुरी तक जो वीमेन का पार्टिसिपेशन था पॉलिटिक्स में, that was virtually non existent, था ही नहीं, जीरो। न्यूजीलैंड पहली बार एक ऐसा कंट्री बना 1893 में जिसने अपने वहां पे यूनिवर्सल सफरेज फॉर वीमेन उन्होंने इंट्रोड्यूस किया था। हालांकि काफी लेट तक महिलाओं को अलाउ नहीं किया गया। देखिए टेक्निकली और कॉन्स्टिट्यूशनली अलाउ करना is a different thing, ground पे उसको इंप्लीमेंट करना इज अ डिफरेंट थिंग, ठीक है। अब देखिए आगे क्या कहता है, कहता है कि ट्वेंटी सेंचुरी में जो गैप था मेल और फीमेल के बीच में और ज्यादा बढ़ गया। ऊपर तो कुछ और लिखा हुआ था, ऊपर लिखा हुआ था ट्वेंटी सेंचुरी में इंप्रूव हुआ है, यहाँ पे कह रहा है कि वो गैप इंक्रीज हुआ है। क्या फर्क है? जिस रेट से महिलाओं का इन पार्टिसिपेशन बढ़ा है, मेल का पार्टिसिपेशन, पार्टिसिपेशन उससे ज्यादा बढ़ा था, तो दोनों के बीच में गैप बढ़ गया। अब जब मैंने बात किया मे, मे, जो है मेंस वोटिंग की बात करते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि सभी मर्दों को वोटिंग अलाउड थी, नहीं, ऐसा नहीं है। जो पुअर थे, जो स्लेव्स थे, जो अनएजुकेटेड थे, उनको वोटिंग अधिकार नहीं थे, चाहे वो मेल हो चाहे, देखिए फीमेल को तो किसी को भी नहीं थे, मेल में भी सिर्फ उन्हीं को थे जो रॉयल फैमिली से बिलोंग करते थे, रिच क्लास से बिलोंग करते थे, एजुकेशन क्लास से बिलोंग करते थे, उनको ही अलाउड होता था, ठीक है। बाद में क्या हुआ, जो गरीब मेल हैं उनको भी अधिकार दिए दिए गए, जो पुअर मेल हैं उनको अधिकार दे दिए गए, जो अनएजुकेटेड मेल हैं उनको अधिकार दे दिए गए। तो मेल का जो पार्टिसिपेशन रेट है बहुत तेजी से बढ़ा, महिलाओं का पार्टिसिपेशन उतनी तेजी से नहीं बढ़ा, तो जिनके बीच में गैप जो है थोड़ा सा बढ़ गया। हालाँकि वर्ल्ड वॉर टू के बाद चीज़ें इंप्रूव हुई, जैसा कि मैंने आपको यहाँ पे बताया है। बहुत सारी कंट्री ने को जो है इंडिपेंडेंस भी मिला, तो नए नए कॉन्स्टिट्यूशंस बने, लिबरल सेकुलर कॉन्स्टिट्यूशंस बने दुनिया भर में, तो महिलाओं का पार्टिसिपेशन डेफिनेटली यहाँ पे बढ़ा है। Norway Norway first saw women after parliament in 1907, ठीक है, नॉर्वे में पहली बार किसी वीमेन ने पार्लियामेंट के अंदर एंट्री किया था 1907। न्यूजीलैंड में यूनिवर्सल सफरेज इंट्रोड्यूस हो चुका था, लेकिन महिला एक्चुअल में पार्लियामेंट में 1907 में आई थी नॉर्वे में, नॉर्वे में। उसके अलावा रवांडा दुनिया का ऐसा कंट्री है जहां पे 50% से ज्यादा महिलाओं का पार्टिसिपेशन है पार्लियामेंट में, 50% से ज्यादा, सबसे ज्यादा रवांडा में ही है। हालाँकि अर्जेंटीना, क्यूबा, फाइलैंड, फिनलैंड, स्वीडन वगैरह के अंदर भी अच्छा खासा है, 30 40 45% के आसपास है, लेकिन रवांडा को आप बीट नहीं कर सकते। हालाँकि रवांडा में महिलाओं के पार्टिसिपेशन का रीजन कुछ और है। बेसिकली रवांडा के अंदर क्या हुआ था, लार्ज स्केल जेनोसाइड हुए थे नाइनटीन नाइन्टीज़ में, जिसकी वजह से वहाँ पे ज़्यादातर जो मेल थे उनकी डेथ हो गई थी, उनको मार दिया गया था, चाहे वो किड्स हों, चाहे यंग हों, चाहे वो ओल्ड हों, मोस्टली मर्दों को मार दिया गया था। अब काम करने के लिए महिलाएँ ही बची हैं, तो इसलिए रवांडा में एजुकेशन सेक्टर हो, चाहे आपका आर्मी डिफेंस भी क्यों ना हो, कोई भी सेक्टर हो, वहाँ पे महिलाओं का पार्टिसिपेशन ऑटोमेटिकली अपने आप ही ज़्यादा हो गया। As of 2022 close to 60 countries the share of the women participation was 20% और लेस। इसके अंदर आप इनके इंडिया भी इंक्लूड कर सकते हो। इंडिया में जो महिलाओं का पार्टिसिपेशन है पार्लियामेंट के अंदर, that is only 14%, which is even less than Pakistan. Pakistan में इंडिया से ज़्यादा है महिलाओं का पार्टिसिपेशन। तो उस कॉन्टेक्स्ट में जो है यहाँ पे ये बात कही गई है, ठीक है। चलिए तो आज यहीं पे एंड करते हैं। Thank you very much, all the best, जय हिंद, जय जवान, जय किसान।